C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का पंद्रहवा सबक। आओ बर्तन बनाएँ। सफ़ा नंबर छियानवे। एक थी chidiya, नाम था फुदगुदी। एक था कौवा, नाम था भनाते। दोनों में गहरी दोस्ती थी। एक दिन भनाते ने कहा, अरे ओ फुदगुदी, अगर तूने अंडे दिए तो मैं खाऊँगा और अगर मैंने पहले अंडे दिए तो तू खा लेना। मंजूर? फुदगुदी राज़ी हो गई। कुछ दिन बाद फुदगुदी ने अंडा दिया। भनाते बोला, दे दे अंडा, खाऊँगा अंडा, दे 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 दे। फुदगुदी डर गई। बोली, भैया ठीक है, पहले चोंच धो आओ नदी में। भनाते नदी के किनारे गया और बोला, ए नदी। नदी बोली, क्या भनाते भैया? भनाते बोला, ए नदी, पानी दे दे। ठंडा पानी लाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। नदी बोली, पानी भरेगा कैसे? बर्तन तो लाओ। भनाते kumhaar के पास गया और बोला, ए kumhaar. इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक kumhaar बर्तन गढ़ रहा है और वहीं बैठी एक खातून बर्तनों पर पेंट कर रही है। सफ़ा नंबर सत्तानवे। kumhaar बोला, क्या भैया भनाते? भनाते बोला, मुझे एक बर्तन दे दे। बर्तन लेकर जाऊँगा, ठंडा ठंडा पानी लाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। kumhaar बोला, बर्तन बने कैसे? पहले ला मिट्टी खदान से। भनाते मिट्टी की खदान पर गया और बोला, ए मिट्टी खदान। मिट्टी खदान बोली, क्या भैया भनाते? भनाते बोला, मिट्टी खदान, मुझे मिट्टी दे दे। मिट्टी लेकर जाऊँगा, बर्तन मैं बनवाऊँगा, ठंडा पानी लाऊँगा, चोच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। मिट्टी खदान बोली, मिट्टी कैसे खोदें? पहले लोहार से खुरपी लेकर आओ। भनाते लोहार के पास गया, बोला, ए लोहार।
लुहार बोला, क्या बनाते भैया? बनाते बोला, लुहार, मुझे एक खुरपी दे दो। खुरपी लेकर जाऊँगा, मिट्टी में खुदवाऊँगा, बर्तन में बनवाऊँगा, ठंडा पानी लाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। लुहार बोला, ले ले खुरपी प्यार से, पर लाना वापस याद से। खुरपी लेकर भनाते खदान पर गया। चिकनी मिट्टी खोदी और kumhaar को दी। kumhaar ने बर्तन बना दिया। कौवे ने उसमें पानी भरा और अपनी चोंच धो ली। फिर दौड़ लगाई फुदगुदी का अंडा खाने। इस बीच फुदगुदी chidiya का अंडा फोड़कर चूजा बाहर आ गया था और बच्चा फुर हो गया था। भनाते कौवे की पहुँच से बहुत दूर। इस सफ़े पर चार जगह कौवे की तस्वीर दी गई हैं और सफ़े के आखिर में फुदगुदी और उसके चूजे की तस्वीर दी गई है, जो कि परवाज भर चुके हैं। अन्नपूर्णा सिन्हा की भोजपुरी कहानी का उर्दू तर्जुमा। इस कहानी पर drama करने से बच्चों को बहुत लुत्फ आएगा और कामों की तरतीब समझने में भी मदद मिलेगी। बच्चों को तख्लीकी इजहार के मवाक़े मिलेंगे। तलबा को ऐसी सरगर्मियों में हिस्सा लेने की तरगीब दें। सफ़ा नंबर अट्ठानवे। कौवे को बर्तन की ज़रूरत क्यों पड़ी? बर्तन बनाने में किन किन लोगों ने कौवे की मदद की? बर्तन बनाने के लिए kumhaar को किस किस सामान की ज़रूरत पड़ी? क्या तुम्हारे घर में मिट्टी के बर्तन हैं? कौन कौन से? अगर तुम्हें कोई चिकनी मिट्टी दे तो क्या तुम कोई बर्तन बना पाओगे? मिट्टी का गोला, गोले से कटोरी। इस सफ़े की बाईं जानिब तीन तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में दो हाथों के दरमियान चिकनी मिट्टी का एक गोला है, जिसके बीच में अंगूठे से उसमें छेद किया जा रहा है। दूसरी तस्वीर में हाथ के ज़रिए उस छेद को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाकर कटोरे की शक्ल दी गई है। तीसरी तस्वीर में तैयार कटोरा दिखाया गया है। चिकनी मिट्टी को गूंद कर एक बड़ा सा गोला बनाओ। इस गोले के बीच में दबाकर गड्ढा बनाते हुए इसे कटोरी जैसा बनाओ। अपनी कटोरी को सुखाकर उसे सजाओ। अब अपने शौक की चीज़ उसमें रखो। सफ़ा नंबर निन्यानवे। मिट्टी का सांप सांप से बर्तन।
चिकनी मिट्टी को पानी से गूंध लो। थोड़ी मिट्टी को पानी में घोलकर अलग रख लो। ये घोल मिट्टी के दो टुकड़ों को आपस में जोड़ने के काम आएगा। गुंधी हुई मिट्टी का कुछ हिस्सा बेलकर उसे मोटी रोटी की तरह चपटा कर लो। ये बर्तन का तला बनेगा। बाकी गुंधी हुई मिट्टी को सांप जैसा लंबा बना लो। तस्वीर में देखो और इसी तरह सांप को तले पर चिपकाकर बर्तन बनाओ। इस सफ़े की बाईं जानिब चार तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में गुंधी हुई चिकनी मिट्टी का एक गोल दायरा बनाया गया है। दूसरी तस्वीर में चिकनी मिट्टी को सांप की शक्ल दी गई है। तीसरी तस्वीर में चिकनी मिट्टी के तले पर उस सांप की शक्ल दी गई मिट्टी को चिपकाया गया है। चौथी तस्वीर में प्याला तैयार है। मिट्टी की रोटी रोटी से बर्तन। तस्वीर को देखकर इस तरह से बर्तन बनाओ। अगर इन बर्तनों में पानी डालकर रात भर रखो तो क्या होगा? हम अपने घर या स्कूल में मटके में पानी रखते हैं। वो मटका पानी से गल क्यों नहीं जाता? क्या तुमने कभी ईंट या बर्तनों को भट्टी में पकाते हुए देखा है? यहाँ सफ़े की बाईं जानिब चार तस्वीर दी गई हैं। चिकनी मिट्टी को पहले बेला गया है। दूसरी तस्वीर में चिकनी मिट्टी को दरमियान से काटा गया है। तीसरी तस्वीर में एक चपटी मिट्टी को काटी गई मिट्टी के साथ जोड़कर एक प्याला बनाया गया है। मिट्टी से बर्तन बनाते हुए बच्चों के कपड़े तो ज़रूर गंदे होंगे, मगर बच्चों को खुद करके सीखने में लुत्फ आएगा और खुशी होगी। सफ़ा नंबर सौ। सोचो कि बहुत बहुत ज़माने पहले जब बर्तन नहीं थे, तब लोग क्या करते थे? लोगों ने बर्तन क्यों बनाए होंगे? मान लो एक दिन दुनिया से सारे बर्तन गायब हो जाएँ, तो तुम्हारे घर में क्या होगा? जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। जानते हो, बहुत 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 साल पहले एक वक्त ऐसा था जब लोगों के पास बर्तन नहीं थे।
लोगों को खाने पीने की चीज़ों को पकाने और रखने के लिए बर्तन की ज़रूरत महसूस होने लगी। काफ़ी कोशिश करने और दिमाग पर ज़ोर देने के बाद लोग बर्तन बनाना सीख गए। शुरू में पत्थर और मिट्टी से बर्तन बनाए जाते थे। हाथों से पत्थरों को खोदकर या कुरेद कर और मिट्टी को गूंध कर ये बर्तन बनाए गए थे। लोगों ने ये भी दरियाफ्त कर लिया कि मिट्टी के बर्तनों को मज़बूत बनाने के लिए उन्हें आग में पकाना चाहिए। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का पंद्रहवा सबक, आओ बर्तन बनाएँ, यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.